जन्पत बरेली थाना शाही छेत्र के गाउं कुल्चा की गोटियां में गरीब किसान आंगन लाल का कच्चा मकान बारिश में गिरा मीर गंज तहसील प्रशासन को सूचना देने के बाद भी कोई अधिकारी नहीं पहुँचा जानकारी के अनुसार कुल्चा गाउं निवासी छेत्र पंचायत सदस्य ब्लॉक फतेह गंज पश्चिमी विक्रम सिंग यादव ने बताया कुल्चा गाउं में करीब किसान अंगन लाल पुत्र बेली राम मेहनत मजदूरी कर रोजी घर ग्रहस्ती चलाता था उनका मकान बारिश के चलते गिर गया उनके घर में रखा खाने पीने का सामान खटिया कपड़े आदी चीजे खराब हो गए जिससे उनका काफी नुकसान हो गया मेरगंज प्रशासन को सूचना देने के बाद भी कोई भी अधिकारे जाच करने नहीं पहुँचा पीड़ित गरीब किसान अंगनलाल ने बताया कि हमारे घर के पीछे अशोक राजपूत पुत्र दुर्गा शंकर का खेत है इस खेत में बारिश का और गाउं के नालियों का पानी जाता है जिसे वहाँ पानी जमा हो जाता है उन्होंने बताया कि अगर पानी इसी तरह जमा रहा तो बहां रह रहे कुछ पड़ोसियों के मकान में सीलन पहुँचने के कारण मकान गिर सकते हैं जिस तरह बारिश में मेरा मकान गिर गया अंगनलाल का कहना है कि प्रशासन या खेत मालिक उस समर उस जगे मिट्टी का पटान करा देता है तो आगे कोई अन्होंनी नहीं होगी देखती रहिए डीबी भारती समचार नजर हर खबर पर